हेलो प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Disha classes Sawaipur पर। और अभी हम बात करने जा रहे हैं, आज टॉपिक है अपना प्रारंभिक इतिहास और महाजनपद काल। तीस प्रश्न इस वीडियो में है अपने पास और आज थोड़ा सा अपन फास्ट से दौरान करेंगे, तो थोड़ा सा आप प्रयास करना, फटाफट से प्रश्न को समझना है। और अगर आप अपना खुद का मतलब कि इवोल्यूशन करना चाह रहे हैं तो फटाफट से मार्क करना, जब मैं प्रश्न पढ़ रहा हूँ तुरंत कि इसमें कौन सा सही आना चाहिए, है ना। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले प्रश्न है अपना, राजस्थान का कौन सा स्थान महाभारतकालीन नगर के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन में अपने पास बीकानेर है, बाड़मेर है, विराटनगर है और भीनमाल। यहाँ थोड़ा सा निशान बना हुआ आ गया तो आपको पता चल गया होगा, है ना। मैंने एक बार पहले ट्रायल के रूप में देखा था। अभी बात करते हैं, यहाँ पर जो बात पूछी जा रही है मतलब कि नगर के बारे में, वो काल है महाभारत। तो महाभारत से संबंधित कोई बात अगर इतिहास में जब हम पढ़ते हैं तो वो एक ही आता है, विराटनगर, यानी थर्ड ऑप्शन सही है। और विराटनगर क्यों, तो आप सब जानते हैं, जब पांडव अज्ञातवास में थे तो उन्होंने एक वर्ष यहाँ पर, जो अंतिम वर्ष था या जो भी है अपना अज्ञातवास था, उसका कुछ समय यहाँ विराटनगर में बिताया था। इस कारण से ये महाभारतकालीन नगर के रूप में जाना जाता है। दूसरा प्रश्न है अपना, दूसरे प्रश्न में शब्द आया है अर्जुना नाम जया है, यानी कि अंकित मुद्राएँ कहाँ से प्राप्त हुई। तो जो मुद्राएँ हैं प्राप्त हुई हैं उनके ऊपर लिखा हुआ है अर्जुना नाम जया है, और कहाँ से प्राप्त हुई हैं ऐसा पूछा गया है। तो ऑप्शन में देखिए अलवर भरतपुर है, कोटा बूंदी है, जैसलमेर बीकानेर है और डूंगरपुर बांसवाड़ा। तो इनमें आप अगर ध्यान देंगे प्रारंभिक जो जनपद काल था उससे संबंधित वर्तमान में जो स्थान है उनमें केवल फर्स्ट ऑप्शन है वही सही है, बाकी कोटा बूंदी है, जैसलमेर बीकानेर है, इनका संबंध है वो सामान्यतः जो जनपद काल है उनसे नहीं है। मत्स्य की बात करें अगर अपन, कुरु की बात करें तो सारा का सारा ही उसमें अलवर भरतपुर करौली वाला ये क्षेत्र ही आता है। ओके, तीसरा प्रश्न है सीवी जनपद की राजधानी थी। तो जो सीवी जनपद था उसका भी थोड़ा बहुत कनेक्शन अपने राजस्थान से रहा। ऑप्शन में मगरछल, इंद्रप्रस्थ, मध्यमिका और सालवे। तो इसमें इंद्रप्रस्थ तो अपन जान रहे हैं या दिल्ली है, तो मतलब कि अपने राजस्थान से संबंधित है ही नहीं। सालवे और मगरछल भी आ, सुना हुआ नाम नहीं है, लेकिन मध्यमिका आपने सुना बहुत अच्छे से। चित्तौड़ है उसी का पुराना नाम मध्यमिका था और यही सीवी जनपद की राजधानी, तो तीसरा ऑप्शन अपना सही है। चौथा प्रश्न है हूण राजकुमारी हरिया देवी से विवाह करने वाला राजस्थान का शासक। तो हमने अल्लट को खूब अच्छे से पढ़ा है और इसमें जो सही आंसर है वो भी अल्लट ही है। वैसे बापा, अल्लट, राज सिंह और वीरमदेव सर्वाधिक विदेशी यानी अंतर्राष्ट्रीय विवाह करने वाले तो बापा हैं, बप्पा रावल। और हूण राजकुमारी हरिया देवी का अगर नाम आता है तो उसमें अपने जो राजा हैं, शासक हैं, वो हैं अल्लट, तो सेकंड ऑप्शन सही है।
इसके अलावा लड़ के बारे में आप दो चीज़ें जो सबसे खास हैं वो आप जानते हैं। एक तो अपना जो नौकरशाही वाला सिस्टम है वो इन्होंने ही शुरू किया था। नौकरशाही के अलावा एक और ख़ास बात है, जो राजधानी थी वो कहाँ ले गए थे ये? आहड़ में। तो ये दो चीज़ें और हरिया देवी के अलावा आपको ध्यान रखनी थी, है ना। बाकी राज सिंह आप जानते हैं, मतलब राजसमंद झील और वीरमदेव जो कानड़दे प्रबंध हैं उससे संबंधित। अगला पांचवा प्रश्न है अपना, गुप्तों के उदय से पूर्व राजस्थान पर किस वंश का शासन था? ये प्रश्न है दमदार। ऐसे प्रश्न कभी परीक्षा में आ जाते हैं, उस समय इनको कहा जा सकता है अपन मेरिट स्टैंड करने वाले, क्योंकि अमूमन विद्यार्थी इस प्रश्न में चूक कर ही जाते हैं ऐसे प्रश्न में। तो गुप्तों के उदय से पहले मतलब पूर्व, तो उनसे पहले ऑप्शन में शक है, हूण है, कुषाण है और शुंग है। और सही उत्तर इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन ही है शक। अगर याद था आपको तो बहुत अच्छी बात है, नहीं था तो ऐसे प्रश्नों को थोड़ा सा आपको याद रखना है। शक आए थे, शकों के बाद फिर गुप्त साम्राज्य अपने राजस्थान में आया था। प्रश्न है बाडोली, छठा प्रश्न, बाडोली नामक स्थान पर शिव मंदिर का निर्माण करने वाला हूण शासक कौन था? तो मंदिर बनाया था शिव जी का, और शासक किस वंश से संबंधित था? तो हूण वंश से। अब यहाँ पर ऑप्शन में अपने पास तोरमाण है, मिहिरकुल है, महाराणा प्रताप है, यशोवर्मन है। और इसमें जो सही उत्तर है वो बात करते हैं सीधा ही मिहिरकुल। तो मिहिरकुल ने बाडोली नामक स्थान पर शिव मंदिर बनवाया था। इसमें तोरमाण है वो मिहिरकुल के पिता है, मतलब कि तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने। और महाराणा प्रताप का नाम ऑप्शन में आया है, उसके पीछे भी कारण आप समझ गए होंगे। बाडोली और एक कस्बा है जिसको कहते हैं बांडोली। तो महाराणा प्रताप का संबंध है वो बांडोली से है। महाराणा प्रताप की वहां पर आठ खंभों की छतरी स्थित है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। प्रश्न आ गया, ऐसा कोई प्रश्न पूछ लिया जाता है कभी तो आपको ध्यान देना रहता है, इसलिए मैंने चर्चा कर ली यहाँ पर। सातवां प्रश्न है अपना, सातवीं से लेकर बारहवीं सदी राजस्थान के इतिहास में किस काल के नाम से जानी जाती है? तो जो समय ड्यूरेशन दे दिया है वो है सात से लेकर बारह, यानी कि सातवीं से बारहवीं सदी। तो ऑप्शन में गुप्त काल, गुप्तोत्तर, राजपूत काल और मुगल काल। तो इसका तो उत्तर निश्चित रूप से सबको कंप्लीट पता ही है। जो राजपूत काल है उसकी अवधि है सातवीं से बारहवीं। कभी उल्टा प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि राजपूत काल कब से कब तक रहा या माना जाता है, तो उसमें छठी से बारहवीं, फिर सातवीं से बारहवीं, आठवीं से, तो वो ध्यान रखना है सातवीं से बारहवीं। आठवां प्रश्न है अपना, भीनमाल और आबू, यानी कि दो कस्बों के नाम दिए हैं, भीनमाल है और आबू में प्रारंभिक राजपूत वंश कौन सा था? तो ऑप्शन में प्रतिहार, राठौड़, चावड़ा और कछवा। तो ऑप्शन ढूंढ लिया आपने, थर्ड ऑप्शन है वो सही है, चावड़ा चौहानों ने शासन किया था भीनमाल और आबू पर।
आगे नौवां प्रश्न है अपना, राजपूतों के अग्निकुंड से उत्पन्न होने वाले मत का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? तो किताब का नाम बताना है जहां पर अग्निकुंड से उत्पत्ति की बात कही गई। तो पुस्तकों में फर्स्ट ऑप्शन है अपना annals and antiquities of Rajasthan, जिसके लेखक कर्नल जेम्स टोड हैं। दूसरा पृथ्वीराज रासो चंद्र बरदाई द्वारा लिखा गया, पृथ्वीराज विजय जयानक का और वीर सतसई सूर्यमल मिश्रण का। तो इसमें अगर आपने ये जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से पढ़ा है तो जो सही ऑप्शन है वो आपको पता चल रहा है। जो सेकंड ऑप्शन है वो सही है, पृथ्वीराज रासो। वैसे जो अपने जेम्स टोड है उन्होंने तो कहा था विदेशी है, और ये वीर सतसई के लेखक है, उन्होंने तो एकदम से इनका समर्थन कर ही दिया था। आगे दसवां प्रश्न है, राजपूत प्राचीन क्षत्रियों की संतान है, ये बात किसने कही थी, ये किसका मानना था? तो काफी शानदार प्रश्न है ये। ऑप्शन में डॉक्टर भंडारकर, गोपीनाथ शर्मा, अरविंद शर्मा, अरविंद शर्मा, गौरीशंकर हीराचंद ओझा। तो इसमें अपने पास जो सही ऑप्शन है वो सेकंड वाला है, गोपीनाथ शर्मा। याद रखना आपको, प्राचीन क्षत्रियों की संतान किसने माना था या किसने कहा था, तो गोपीनाथ शर्मा उसमें सही ऑप्शन आएगा। ग्यारहवां प्रश्न है अपना, नयन चंद्र सूरी द्वारा रचित हमीर महाकाव्य के अनुसार राजपूत थे। ये भी शानदार प्रश्न है, यानी कि जो नयन चंद्र सूरी की पुस्तक है उनके द्वारा लिखी गई हमीर महाकाव्य, उन्होंने भी लिखा है कुछ, तो उसमें ऑप्शन में चंद्रवंशी, सूर्यवंशी, विदेशी और प्राचीन क्षत्रियों की संतान। इसमें अपना सही उत्तर है वो है सूर्यवंशी। पक्का याद रखना इसको अगर याद नहीं था तो। ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं परीक्षा में। अगला है बारहवां प्रश्न अपना, अलवर में कछवाहा वंश की स्थापना किसने की थी? यानी कि अलवर में कछवाहा वंश है उसकी स्थापना करने वाले आलू राय, प्रताप सिंह, वासुदेव, देशराज। अगर आप थोड़ा ठीक ठाक पढ़ रहे हैं तो आलू राय जो नाम है वो अल्लट का ही है, है ना, तो ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता। इसके अलावा वासुदेव चौहान वंश पाँच सौ इक्यावन आपको याद है, फिर देशराज का भी थोड़ा थोड़ा अगर ध्यान है तो देशराज इससे संबंधित नहीं है, तो इसमें जो सही उत्तर है वो सेकंड वाला अपना ऑप्शन सही है, प्रताप सिंह, अलवर में कछवाहा वंश के संस्थापक। आगे तेरहवां प्रश्न है, बांसवाड़ा के जगमाल सिंह, जगमाल सिंह किस वंश से संबंधित थे? इस तरह के प्रश्न है, इसको अपन कभी ऐसे मतलब फॉर्मेटेड प्रश्न भी नहीं देखते हैं कि ऐसा प्रश्न भी पूछ लिया जाएगा क्या। तो ऑप्शन में मौर्य है, पिंडारी है, गुहिल है और सिसोदिया। कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे ये दोनों, ये तो कट ही गए, समझ रहे हैं आप कि इनका संबंध नहीं होगा, लेकिन ये दो ऑप्शन है उनमें कभी-कभी अपन अटक जाते हैं कि ये जो हमीर था उससे पहले के हैं या बाद के हैं। बाद के हैं मतलब सिसोदिया, पहले के हैं मतलब गुहिल। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है गुहिल, थर्ड वाला ऑप्शन सही है। चौदहवां प्रश्न है अपना, झालावाड़ नगर की स्थापना किसने की थी? तो झालावाड़ नगर के संस्थापक झाला प्रताप, झाला मदन, झाला बदन और झाला जय सिंह। तो ऑप्शन तो देख ही लिए हैं आपने, चारों ऑप्शन में सब में झाला है और सिंह तो ही है। अब बदन है या मदन है ये तय करना हमें, तो मदन सही है। जो अपना सेकंड, सेकंड वाला ऑप्शन है वो सही है, झाला मदन सिंह।
पंद्रहवां प्रश्न है, राजस्थान के किस क्षेत्र पर परमार वंश का शासन रहा? तो झालावाड़, भरतपुर, दातारामगढ़, जालोर और कोटा बूंदी। तो आप जानते हैं झाला चौहान भरतपुर में जाट वंश था, कोटा बूंदी में हाड़ो मतलब हाड़ा है, हाड़ौती क्षेत्र है ये। तो ऑप्शन ही अपने पास एक ही बचा है, दातारामगढ़ और जालोर, यहाँ पर परमारों का शासन रहा। तो तीसरा ऑप्शन अपना सही है। थोड़ा सा मेरे यहाँ गड़बड़ हो गई है इसमें, तो मैं सही कर लेता हूँ इसको। ओके, सोलहवां प्रश्न है, करौली, जैसलमेर और अलवर क्षेत्र पर किस वंश का शासन था? तो इसमें करौली है, जैसलमेर है और अलवर, तीनों ध्यान देने। जैसलमेर में वैसे आप जानते हैं कि अकेले जैसलमेर का जब नाम आता है तो थोड़ा सा भाटी, जब वो जुड़ाव रखता था हनुमानगढ़, हाँ तो बात कर रहे थे अपन भाटी वंश, यानी कि जैसलमेर में यादवों के अलावा और कोई वंश है तो वो भाटी वंश हैं, ये आप ध्यान रख लेंगे। नहीं तो करौली और अलवर हैं तो वहाँ पर सीधा सीधा आंसर अपना जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो आ रहा है यादव वंश। इसके अलावा गुहिल वंश आप जानते हैं, अपना जो मेवाड़ है उससे संबंधित हैं। इसके अलावा देवड़ा और जाट वंश, इनमें देवड़ा हैं वो अपने दक्षिणी राजस्थान से संबंधित हैं और जाट वंश है वो पूर्वी राजस्थान से संबंधित। ओके, सत्रहवां प्रश्न है अपना, चौहान शासक वासुदेव ने सांबर में चौहान वंश की स्थापना कब की थी? यानी कि सन पूछ लिया गया है। ऐसे प्रश्नों में भी थोड़ा सा ध्यान देना है हमें, क्योंकि लास्ट का जो देखो यहाँ पर जो सिनेरियो बनाया है उसमें जो 51 है वो सब में है, तब विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाता है। और इसमें 700 आएगा, 600 आएगा, 500 आएगा या 400 आएगा। तो सही ऑप्शन वैसे सेकंड वाला है, अगर आपको ध्यान था। बार बार रिवीजन क्यों करना चाहिए उसके पीछे की बात है ये। अठारहवां प्रश्न है, भरतपुर में बदन सिंह द्वारा जाट वंश, जाट राजवंश की स्थापना किस शताब्दी में की गई थी? तो शताब्दी पूछा गया है, सोलहवीं है, सत्रहवीं है, अठारहवीं है या उन्नीसवीं है। वैसे आपने अच्छे से पढ़ा है तो जो सही उत्तर हैं वो आपको बहुत अच्छे से पता रहे हैं और आगे से परीक्षा में भी रहेगा। अठारहवीं सदी, यानी कि अठारहवीं सदी में जो बदन सिंह है, संस्थापक का नाम पूछ लिया जाए तो भी आप ध्यान रखेंगे बदन सिंह है, और राजवंश का नाम पूछा जाए तो जाट राजवंश भरतपुर में। उन्नीसवां प्रश्न है, योद्धेय जनपद से संबंधित जिला है, यानी कि जो जनपद काल था उसमें योद्धेय का संबंध कौन से जिले, वर्तमान में जो जिले हैं अपने उनमें से कौन से जिले में? ऑप्शन में गंगानगर, बांसवाड़ा, जैसलमेर और धौलपुर। और अच्छे से आपको याद होगा जो सही उत्तर है वो अपना फर्स्ट वाला है, जो श्री गंगानगर है वो योद्धेय जनपद से संबंधित जिला है। बीसवां प्रश्न है, निम्न में से किस विद्वान ने राजपूतों को विशुद्ध भारतीय माना है? पर, प्यारा प्रश्न है ये, थोड़ा सा ध्यान रखना है इसका। जेम्स टोड ने तो विदेशी माना था तो रूल ऑफ रिजेक्शन के हिसाब से रिजेक्ट हो जाएगा। इसमें अगर आपने याद कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है, सी वी वेद इसका सही उत्तर है, सेकंड नंबर वाला जो ऑप्शन है वो। इसके अलावा नयन चंद्र सूरी का नाम अभी आया था, जस्ट हमने देखा, हमीर महाकाव्य, और जो बात की थी इन्होंने उसमें वो की थी सूर्यवंशी होने की।
इसके अलावा डॉक्टर भंडारकर हैं, उन्होंने मिश्रित उत्पत्ति का सिद्धांत दिया तो वो आप जानते हैं। सीवी वेद यहाँ पर विशुद्ध भारतीय मानने वाले विद्वान। इक्कीसवां प्रश्न है जिसमें कि थोड़ा सा गड़बड़ है मामला। मारवाड़ में राठौड़ राठौड़ वंश की स्थापना किस सदी में राव सिंहा द्वारा की गई थी? तो संस्थापक राव सिंहा हो गया और किस सदी में, तो मैंने जो निशान लगा रखा था वो बाई चांस आपने देख के कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगी। यहाँ पूरा का पूरा मामला गड़बड़ था, मतलब कि ये मैं पहले जब चेक कर रहा था, देख रहा था, उस समय थोड़ा सा मेरे से ही गलती हो गई यहाँ। अभी इसको सही करते हैं। इसमें जो सही उत्तर है वो आपको ध्यान रखना है तेरहवीं सदी, जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो सही है यहाँ, और इसको पक्का याद ही रखना है। आगे बाई चांस में ऐसा कोई प्रश्न आता है तो गलत नहीं होना चाहिए अपने। ओके, बाईसवां प्रश्न है, बारहवीं सदी में आमेर में कछवाहा वंश की स्थापना करने वाले शासक। आमेर में कछवाहा वंश की स्थापना किसने की थी, यह प्रश्न पूछा गया है। मान सिंह आमेर से बहुत ज़्यादा जुड़ाव रखने वाला शासक, भगवान सिंह, कल्याण सिंह और दुल्हे राय ऑप्शन है। और जो सही उत्तर है वो है दुल्हे राय, यानी कि जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही है। तेईसवां प्रश्न है, निम्न में से किस वंश के शासकों ने चित्तौड़ पर शासन नहीं किया? लास्ट वाले दो शब्दों पर ध्यान देना है, गुहिल, सिसोदिया, मौर्य और चौहान। थोड़ा सा कंफ्यूजेबल है। गुहिल आप जानते हैं शासन किया है, सिसोदिया भी जानते हैं शासन किया है। अब बात आ रही है मौर्य की और चित्तौड़ की, तो आपको ध्यान होगा जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग है उसका निर्माता कोई मौर्य शासक ही है, यानी कि मौर्यों ने भी वहां शासन किया है। तो फिर बचा कौन सा? तो लास्ट वाला ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है, वो इसका सही उत्तर। आगे चौबीसवां प्रश्न है, सवाई जय सिंह द्वारा जयपुर नगर की स्थापना की गई थी। 1627, 1727, 1827 और 1527। ये वही एक प्रश्न पहले हमने देख लिया। इस प्रकार के प्रश्न बनते हैं उस समय बहुत बड़ा संकट सा आ जाता है। ठीक ठाक अगर हमने रिवाइज किया है तो सही हो जाना है अपना। जो सेकंड ऑप्शन है वो सही है, 1727 ईस्वी। हिंदुआ सूरज कहाँ के महाराणा कहलाते थे? पच्चीसवां प्रश्न है अपना, मेवाड़, मारवाड़, हाड़ौती और ढूंढाड़। तो ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, सभी को बहुत अच्छे से याद है। हिंदुआ सूरज मतलब मेवाड़ के महाराणा। संधि के बावजूद भी इन्होंने संधि में ये रखा था कि ये मुगलों के दरबार में कभी नहीं जाएंगे या झुकेंगे नहीं ऐसा, और इन्होंने जो वैवाहिक संबंध है वो भी नहीं बनाए थे, इसीलिए इनको हिंदुआ सूरज कहा जाता है। छब्बीसवां प्रश्न है, बप्पा रावल को किस नाम से जाना जाता है? तो बप्पा रावल का नाम आपने मतलब पढ़ा ही है, जो पहला ऑप्शन है इसमें अपना चार्ल्स मार्टल, इसके अलावा काल भोज, लियोनाइडिस और जो लास्ट ऑप्शन है उसमें कहा गया है कि पहला और दूसरा ऑप्शन सही है। तो आप समझ गए हैं कि प्रश्न का मामला क्या है। चार्ल्स मार्टल कहा गया है इनको, और चार्ल्स मार्टल कुछ जगह जैसे अपने जो नोट्स हैं उसमें शायद माटी लिखा हुआ है, तो एक ही बात है। अंग्रेजी में इसको कैसे लिखते हैं वो यहाँ पर मैंने लिखा है, देख लेना आप, नहीं तो कालभोज भी कहा ही गया है। तो फर्स्ट और सेकंड दोनों सही, यानी कि ऑप्शन नंबर चार सही, ये आपको ध्यान रखना है। और लियोनाइडिस शब्द आया है तो थोड़ा ध्यान रखेंगे आप। वैसे लियोनाइडिस लड़े थे अपने जो हल्दी घाटी युद्ध है उसको क्या कहा जाता है आप बहुत अच्छे से जानते हैं, थर्मोपोली। और थर्मोपोली में स्पार्टा के जो राजा थे जो मिस्र के खिलाफ लड़े थे उनका नाम था लियोनाइडिस। उनके पास केवल बहुत ही कम, मतलब कि केवल 300 सैनिक थे, लेकिन उन्होंने मतलब अंतिम दम, मतलब क्या कह सकते हैं उसको, ज़बरदस्त प्रयास किया था एक तरीके से। ऐसा का ऐसा ही सेम प्रयास अपने हल्दी घाटी के युद्ध में, क्योंकि महाराणा प्रताप के पास बहुत कम सेना थी और अकबर की सेना जो बहुत ज़्यादा थी उनकी तुलना में, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी थी और अपनी जो बहादुरी है, वीरता है, उसका लोहा मनवाया था। इसी कारण यहाँ लड़ने वाले जो प्रत्येक लड़ा, मतलब महाराणा प्रताप को नहीं, प्रत्येक लड़ाके को ही कर्नल जेम्स टोड ने लियोनाइडिस कह दिया था। आगे प्रश्न है अपना सत्ताईसवां, मुहणोत नैणसी द्वारा गुहिलों की कितनी शाखाओं का जिक्र किया गया? तो काफ़ी प्रश्न कंफ्यूज कर सकता है और अभी इस जो वीडियो है अपना इसमें कुल तीस प्रश्नों में पाँच से सात प्रश्न ऐसे हो गए हैं अपने, जिनमें विद्यार्थी थोड़ा सा अगर गया या डाउट हुआ उसको तो फिर उसका उत्तर गलत होने की संभावना बन जाती है। तो ये अच्छा मतलब अभ्यास हो गया अपना कि कैसे प्रश्न आएंगे और ध्यान रखना यहाँ भी 26, 25, 24 और 23। तो सही उत्तर है वो थर्ड वाला ऑप्शन है अपना, 24 शाखाओं की बात मुहणोत नैणसी ने अपनी पुस्तक में की। अट्ठाईसवां प्रश्न है, अल्लट द्वारा दूसरी राजधानी किसे बनाया गया? तो पहले इसी वीडियो में चर्चा कर चुके हैं अपन। ऑप्शन में मध्यमिका, आहड़, नागदा और चित्तौड़ है और जो सही उत्तर है वो सेकंड वाला है, आहड़। उनतीसवां प्रश्न है, भोज, महेंद्र और नाग, तीन राजाओं के नाम आए हैं और ये किस वंश के प्रारंभिक शासक थे, इस प्रकार से पूछा गया है प्रश्न। तो ऑप्शन में गुहिल, सिसोदिया, राठौड़ और प्रतिहार हैं और जो सही उत्तर है वो फर्स्ट वाला ऑप्शन ही है, गुहिल वंश से संबंधित है, मतलब बापा के बाद के शासकों का क्रम है ये। इनमें जो अपना नाग है उसने नागदा बसाया था जहाँ पर बापा की छतरी भी है। और आपको कमेंट करना है, वो वाला प्रश्न आ ही गया है। लास्ट प्रश्न अपना इस वीडियो का, मेवाड़ के किस शासक ने इल्तुतमिश के आक्रमण का सफल प्रतिरोध किया, मतलब कि उसको हराया और वापस भगाया? ऑप्शन में बप्पा रावल हैं, तेज सिंह हैं, जैत्र सिंह हैं और भूपेंद्र सिंह हैं। तो इसमें जो थर्ड ऑप्शन है अपना हो गई गड़बड़ आज। आज कमेंट करने की आवश्यकता नहीं रही। जैत्र सिंह, यही पैटर्न वाली बात मैं कर चुका था पहले। तो अभी आज कमेंट में क्या लिखेंगे? भाई साहब, कुल तीस प्रश्न थे अपने, और कितने प्रश्न इसमें से सही थे वो आपको कमेंट करना है। संख्या डायरेक्ट तीस में से नहीं, डायरेक्ट ही केवल कि भाई सत्ताईस सही है, अट्ठाईस सही है, पच्चीस सही है, ऐसे। ओके, धन्यवाद मित्रों।